दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम लोग एक बहुत ही इंटरेस्टिंग कहानी को डिस्कस करने जा रहे हैं, जिसका नाम है कादम्बरी। कहा जाता है संस्कृत लैंग्वेज में लिखी हुई दुनिया की सबसे पहली नोवेल है ये। सिर्फ संस्कृत लैंग्वेज में नहीं, दुनिया भर की जितनी भी लैंग्वेजेस हैं उनमें सबसे पहली नोवेल माना जाता है कादम्बरी को। दोस्तों, इसको लिखा था महाकवि Banbhatta ने। पूरा कंप्लीट इन्होंने नहीं किया था, बल्कि इनके बेटे ने, भूषण भट्ट ने किया था इसको कंप्लीट। तो आगे मैं सब कुछ बताऊंगा दोस्तों, बड़ी इंटरेस्टिंग कहानी होने वाली है। चलिए शुरू करते हैं, मिलता हूं इस वीडियो के एंड में।
कादम्बरी कहानी को पढ़ने से पहले आप थोड़ा Banbhatta के बारे में जान लो तो ज़्यादा बेटर रहेगा। Banbhatta संस्कृत साहित्य में बहुत बड़ा नाम है दोस्तों। ये राजा हर्षवर्धन के टाइम के कवि थे और इन्होंने अपनी ज़िंदगी में, लाइफ टाइम में दो सबसे इंपॉर्टेंट वर्क्स लिखे हैं। पहला हर्षचरितम, जो कि इनके राजा के लिए लिखा हुआ था, हर्षवर्धन की लाइफ पर लिखा हुआ वर्क, और दूसरा कादम्बरी, जिसको आज हम पढ़ रहे हैं। अब इंपॉर्टेंट फैक्ट ये है कि इसको दुनिया की सबसे पहली नोवेल मानी जाती है। हाँ, इसको पहला उपन्यास माना जाता है दुनिया का, जिसको Banbhatta ने खुद कंप्लीट नहीं किया था, क्योंकि इसको लिखने से पहले ही उनकी डेथ हो गई थी। और इनके बाद इनके बेटे पुलिंद भट्ट ने इसको पूरा किया था, जिसको भूषण भट्ट भी कहा जाता है। आपने नाम सुना होगा अगर आपने हिस्ट्री पढ़ी है तो। अब ये तो हो गया एक छोटा सा इंट्रोडक्शन। अब मैं कहानी शुरू करता हूँ। देखो दोस्तों, ये कहानी तीन जन्मों की कहानी है, तो हो सकता है आपको कन्फ्यूज़न हो जाए, लेकिन मैं जितना क्लियरली हो सके उतना क्लियरली समझाने की कोशिश करूंगा कि कैरेक्टर्स चल कहाँ पे रहे हैं। चलिए कहानी शुरू करते हैं। एक विदिशा नाम की जगह थी, वहाँ का एक राजा था शूद्रक। एक दिन उसके दरबार में एक चांडाल लड़की आती है। ये चांडाल कन्या, ये चांडाल लड़की अपने साथ में एक तोता लेकर आती है। उस तोते का नाम होता है शुक। इस तोते के लिए ऐसा कहा जाता है कि ये एक विलक्षण प्रतिभा का धनी होता है। मतलब संस्कृत में श्लोक बोल लो या काफ़ी सारी चीज़ें ये जानता है और काफ़ी सारी चीज़ें ये बोल भी लेता है तोता। तो ये चांडाल कन्या इस तोते को लाकर राजा को देती है कि ये तोता आपके पास होना चाहिए। राजा शूद्रक इस तोते को देखकर बड़ा इंप्रेस होते हैं। वो कहते हैं कि मुझे दे दो। वो रख लेते हैं इस तोते को। शाम के वक्त जब वो इस तोते से बातचीत कर रहे होते हैं तो इससे पूछते हैं कि मुझे बताओ तुम इतना सब कैसे जानते हो, तुम्हारे जन्म की कहानी बताओ, कहाँ से आए हो तुम। तोता बोलता है कहानी बहुत लंबी है, लेकिन अगर फिर भी आप सुनना चाहते हो तो सुनो, मैं आपको सुनाता हूँ। तोता बोलता है कि मैं, ये बोलता है कि मैं शुरू से इस कन्या के पास में नहीं था। मैं, मैं अपने पिताजी के साथ में विंध्याटवी पंपा सरोवर के आसपास रहते थे हम लोग, पेड़ों पर घोंसले बने हुए थे। ये तोता बोल रहा है कि मैं अपने पिता के साथ पंपा सरोवर के पास में जो पेड़ बने हुए थे उन पर जो घोंसले टंग रहे थे वहां पर रहता था। तो एक दिन क्या हुआ, वहां पर कुछ शिकार करने वाले लोग आए, या कह सकते हैं पक्षी पकड़ने वाले लोग आए। उन लोगों ने क्या किया, तोतों को पकड़ना शुरू कर दिया। उस डर से मेरे पिता ने मुझे अपने पंखों में दबा लिया ताकि वो शिकारी मुझे ना मार पाए।
उन्होंने जब मेरे पिता को पकड़ने की कोशिश की तो मेरे पिता ने बहुत कोशिश की मुझे बचाने की, लेकिन मुझे बचाने के चक्कर में वो खुद ना बच पाए। मैं तो बच गया, लेकिन मेरे पिताजी नहीं बच पाए। अब वहाँ पर सरोवर के पास में एक ऋषि आए। उन ऋषि का नाम था हारित ऋषि, जो जबाली मुनि के यहाँ पर उनकी कुटिया में ही रहते थे, यज्ञ वगैरह करते थे। उन्होंने जब देखा कि एक छोटा सा तोता अकेला ज़मीन पर घूम रहा था तो उन्होंने मुझे उठा लिया और अपने साथ इस कुटिया में लेकर आ गए। जाबाली मुनि हारित ऋषि के पिता थे। वो जाकर अपने पिता जाबाली मुनि को दिखाते हैं कि देखिए, मैं एक तोता लेकर आया हूँ और बड़े दुख की बात है कि इस तोते के पिता को कुछ शिकारियों ने मार दिया, पता नहीं इस बेचारे के साथ ऐसा क्यों हुआ। तो इस पर जाबाली मुनि मुस्कुराते हैं और बस एक छोटी सी बात कहते हैं कि ये तो इस तोते के पूर्व जन्मों का फल है। पिछले जन्म में इसने कुछ ऐसा किया जिसकी वजह से आज ये भुगत रहा है। अब ऐसा क्या किया था इस तोते के छोटे बच्चे ने? और ये तोता भी इस बात को जानना चाहता था कि ऐसा क्या किया था मैंने पिछले जन्म में, मुझे बताया मुनि। शुक पूछता है। और शायद बाकी सब शिष्यों को भी जानना होगा कि मुनि बताएँ इसने पिछले जन्म में क्या किया था। तो मुनि को अब पिछले जन्म की कहानी सुनानी है और यही कहानी है कादम्बरी। चलिए आगे बढ़ते हैं और समझते हैं ये कहानी क्या है। मुनि अब कहानी सुनाते हैं, वो बोलते हैं कि उज्जैनी का एक राजा था तारापीड़। उसकी पत्नी का नाम था विलासवती। तारापीड़ राजा था, उसकी पत्नी का नाम था विलासवती। इनके पास में सब कुछ था, सिर्फ एक चीज़ की कमी थी कि इनके कोई बच्चा नहीं था, कोई संतान नहीं थी। और बहुत टाइम के बाद में जाकर इनको एक बेटा हुआ जिसका नाम इन्होंने रखा चंद्रापीड़। अब दोस्तों एक चीज़ और ध्यान दो, इस तारापीड़ का एक मंत्री है जिसको आमात्य बोला जाता है, जिसका नाम है शुकनास। उसकी बीवी का नाम है मनोरमा। उसको भी बेटा नहीं था, उसको भी काफ़ी टाइम बाद में जाकर एक बेटा हुआ जिसका नाम उसने रखा वैशंपायन। मतलब एक ही टाइम के आसपास हुए थे चंद्रापीड़ और वैशंपायन। चंद्रापीड़ तो राजा का बेटा था, जबकि वैशंपायन मंत्री का बेटा था। लेकिन दोनों में बहुत अच्छी दोस्ती थी। दोनों साथ में पढ़े बचपन से और साथ में खेले कूदे बड़े हुए। ऐसा लगता ही नहीं था कि दोनों राजा और मंत्री के बेटे थे, बल्कि दोनों को देखकर लगता था दोनों एक ही बाप की संतान है। और दोनों को साथ में ही गुरुकुल में पढ़ाई करने के लिए भेज दिया। जब इनकी पढ़ाई पूरी होने वाली थी, जब ये वापस घर लौटने वाले थे, उससे पहले राजा तारापीड़ ने अपने बेटे युवराज के लिए एक घोड़ा भेजा गिफ्ट में। उस घोड़े का नाम था इंद्रायुध, जो चंद्रापीड़ को मिला था उपहार में, गिफ्ट में। और जब दोनों जने अपनी पढ़ाई करके वापस लौटते हैं तो दोनों जनों को दिग्विजय के लिए भेजा जाता है। दिग्विजय का मतलब क्या होता है दोस्तों? दिग्विजय प्रस्थान का मतलब होता है कि जाओ हमारे राज्य को बढ़ाओ, किस किस को भेजा? तारापीड़ को और वैशंपायन को, जो अच्छे दोस्त थे बचपन से। दोनों को दिग्विजय के लिए भी साथ में ही भेजा गया। अब एक दिन क्या होता है दोस्तों, चंद्रापीड़ जो राजा का बेटा था वो अकेले ही शिकार पर निकला। ध्यान रखना, दोनों साथ में दिग्विजय के लिए गए थे, लेकिन एक दिन चंद्रापीड़ उठकर अकेले ही निकल पड़ा शिकार पर। तो रास्ते में तो उस वक्त एक प्रजाति थी किन्नर युगल, उनका पीछा करते करते ये एक सरोवर के पास में पहुंच गया। सरोवर मतलब तालाब जैसा कुछ। और जिस सरोवर के पास में ये पहुंचा उस सरोवर का नाम था अच्छोद सरोवर। उस सरोवर के पास पहुंचकर युवराज चंद्रापीड़ को क्या दिखती है? एक बहुत ही खूबसूरत लड़की जिसका नाम था महाश्वेता। उस खूबसूरत लड़की का नाम क्या था? महाश्वेता, जो हंस और गौरी की बेटी थी। अब ये सरोवर के पास में क्यों बैठी है ये बताती है। ये कहती है एक पुंडरीक नाम का आदमी था जो मेरे प्यार में पड़ गया था। इसमें हिंदी में प्यार में पड़ने को बोलते हैं आसक्त हो गया था। आसक्त हो गया पुंडरीक किस पर? महाश्वेता पर। लेकिन अचानक से उसकी मृत्यु हो गई, उसकी डेथ हो गई। उसकी मृत्यु के बाद महाश्वेता सोचती है कि मैं भी मर जाऊं। लेकिन उसी वक्त एक आकाशवाणी होती है, वो महाश्वेता को बोलती है कि नहीं, तुम मरो मत, तुम्हारा ये जो पुंडरीक है तुम्हें फिर से मिलेगा। तो इसके लिए महाश्वेता क्या करती है कि जब तक वो मुझे मिलेगा नहीं तब तक मैं कौमार्य व्रत रखूंगी। ये कौमार्य व्रत क्या होता है? ये कौमार्य का मतलब होता है एक ऐसी अवस्था जिसमें व्यक्ति कभी भी संभोग नहीं करता। तो ये ये व्रत ले लेती है कि जब तक मुझे मेरा पुंडरीक वापस नहीं मिल जाता तब तक मैं कौमार्य व्रत रखूंगी। ये कहानी ये इस युवराज चंद्रापीड़ को सुनाती है कि ऐसा ऐसा मेरे साथ में हुआ। यहाँ पर महाश्वेता क्या बोलती है कि मैंने तो ये कौमार्य व्रत व्रत रख लिया, कोई बात नहीं, लेकिन यहाँ पर दिक्कत क्या है कि मेरी एक सखी है, मतलब एक फ्रेंड है जिसका नाम है Kadambari, उसने भी मेरे देखे देखे कौमार्य व्रत रख लिया, लेकिन उसको इसकी ज़रूरत नहीं है। अब ये चीज़ समझाने के लिए युवराज चंद्रापीड़ गए महाश्वेता के साथ Kadambari को समझाने के लिए। लेकिन चंद्रापीड़ जब Kadambari के पास में पहुंचे तो Kadambari को देखते ही वो हो गए आसक्त, और Kadambari भी इनको देखकर हो गई आसक्त। और चंद्रापीड़ यहाँ पर Kadambari को समझाते हैं, कहते हैं कि आपका ये कौमार्य व्रत रखने का मतलब समझ में नहीं आया, आप क्यों ये धारण करे बैठी हैं? और इन दोनों का आपस में प्यार हो जाता है। ये दोनों साथ में रह ही रहे होते हैं, इतने में उज्जैन से इनके पिता का बुलावा आ जाता है तारापीड़ का, युवराज घर लौट आओ जल्दी, बहुत काम है। चंद्रापीड़ खुद तो नहीं जाते, लेकिन वैशंपायन को भेज देते हैं कि दोस्त तुम जाओ, वापस जाओ और पूरी सेना भी लेकर जाओ, मैं आता हूँ। अब जितना टाइम यहाँ पर चंद्रापीड़ को रहना था वो रहकर वापस लौटे जब उज्जैनी, तो उन्होंने देखा कि मुझसे पहले वैशंपायन निकल गया था, लेकिन अभी तक पहुंचा क्यों नहीं। अपने दोस्त की खोज करने के लिए चंद्रापीड़ वापस उज्जैन से अच्छोच सरोवर लौट लौटते हैं देखने के लिए कि कहाँ गया वो। वापस आकर इन्होंने तापसी कन्या महाश्वेता से पूछा कि बताइए, आपने मेरे दोस्त को देखा? वैशंपायन नाम है उसका। तो महाश्वेता बोलती है कि हाँ, आपका दोस्त यहाँ पर आया तो था, लेकिन मुझे देखकर वो आसक्त हो गया। मैं तो तब कन्या हूं ना, वो मुझ पर आसक्त हो गया, उसने गलती कर दी, मैंने उसे शाप दे दिया और वो एक तोता बन गया। तो इस तरह से ये वैशंपायन उस मंत्री का बेटा था जिसने इस तापसी कन्या महाश्वेता पर आसक्त होकर गलती कर दी और ये एक तोता बन गया, जिस तोते का नाम है शुक। अब दोस्तों, चंद्रापीड़ जो इतने टाइम तक एक दोस्त के साथ में रहा, बचपन से बड़ा हुआ, उसको पता चला कि मेरे दोस्त को शाप मिला जिसकी वजह से वो एक तोता बन गया, उससे ये दुख बर्दाश्त नहीं हुआ और वो भी मर गया। उसकी मौत के बाद कादम्बरी जीकर क्या करती? वो कहती है कि मैं भी मर रही हूँ, लेकिन जब वो मरने वाली होती है तभी होती है एक आकाशवाणी। वो आकाशवाणी में कादम्बरी से कहा जाता है कि तुम मरो मत, जल्द ही तुम्हारी सखी महाश्वेता और तुमको दोनों को ही तुम्हारे प्रेम से तुम्हारा संगम होगा। अब दोस्तों गौर से सुनना, दो जन्मों की कहानी हमने देख ली, लेकिन इससे पहले भी इनका एक जन्म हुआ था चंद्रमा और पुंडरीक के रूप में। चंद्रमा और पुंडरीक की आपस में लड़ाई हो गई थी। इन दोनों ने एक दूसरे को श्राप दे दिया था कि ये दोनों बार-बार जन्म लेते रहेंगे और मरते रहेंगे। अब ये जो वैशंपायन जो है, जो महाश्वेता के शाप की वजह से एक शुक, एक तोते में बदल गया है, ये पिछले जन्म में पुंडरीक था और ये चंद्रपीड़ पिछले जन्म में चंद्रमा था। अब इस जन्म में ये तोता बन गया, ठीक है। तोता बनकर ये राजा को कहानी सुना रहा है। आपने सोचा कि ये राजा कौन है दोस्तों? ये राजा चंद्रापीड़ है, ये राजा शूद्रक चंद्रापीड़ है। तो सबसे पहले वाले जन्म में ये चंद्रमा था, फिर बाद में चंद्रापीड़ बना और बाद में आज ये राजा शूद्रक है। जबकि पुंडरीक पहले जन्म में पुंडरीक था, फिर वैशंपायन बना और अब ये तोता शुक है, क्योंकि इन दोनों ने एक दूसरे को बार-बार जन्म लेने और मरने का शाप दिया था, इसलिए पैदा होते हैं और मरते हैं। और इस तोते को इसकी पूरी कहानी सुनाई थी जाबाली ऋषि ने। जाबाली ऋषि ने जब ये कहानी सुनाई, इसे ये पकड़कर चांडाल कन्या पकड़कर यहाँ पर ले आती है राजा शूद्रक के पास में। तो अच्छा ही हुआ ना, राजा शूद्रक को भी पता चला कि वो पिछले जन्म में क्या था। अब इन दोनों को जब ये पता चला तो इस तीसरे जन्म में जाकर इनके शाप की समाप्ति हो गई। और जब इनके शाप की समाप्ति हो जाती है, मतलब इनको मुक्ति मिल जाती है, तब जाकर ये दोनों अपनी प्रेमिकाओं के पास में वापस जाते हैं और सुख से अपना जीवन जीते हैं। यहाँ पर ये कहानी खत्म होती है।
अब जब आपने ये वीडियो खत्म कर ली है तो मैं उम्मीद करता हूं आपको ये कंफ्यूजिंग सी स्टोरी समझ में आई होगी और पसंद भी आई होगी। फिलहाल आज की इस वीडियो में बस इतना ही, मिलता हूं नेक्स्ट वीडियो में।